दोस्तों, अगर आप एक बिगनर हैं, गाड़ी चलाना सीख रहे हैं और आपसे गाड़ी सीखते समय बार बार आपका गाड़ी बंद हो जाता है, तो आज मैं आपको बताऊंगा क्यों आपका गाड़ी बंद होता है और आपको क्या सीखना है कि आपका गाड़ी कभी भी बंद नहीं होगा, चाहे कोई भी फोर व्हीलर गाड़ी हो। तो चलिए दोस्तों जानते हैं। देखिए, जैसे टू व्हीलर गाड़ी अगर आपको सीखना है तो सबसे पहले आपको बैलेंसिंग सीखना पड़ता है। जब आप टू व्हीलर गाड़ी को, टू व्हीलर मतलब बाइक को बैलेंस कर लेते हैं तो आपको बाइक चलाना आ जाता है। उसी प्रकार से जब आपको फोर व्हीलर चलाना है तो दोस्तों आपको फोर व्हीलर का एक ऐसा चीज़ होता है जिसे आप सीख लेंगे, प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपका फोर व्हीलर कोई भी गाड़ी हो बंद नहीं होगा। दोस्तों ये है गाड़ी का clutch. जब आप गाड़ी चलाते हैं तो clutch को छोड़ते समय ही आपका गाड़ी बंद होता है या तो गाड़ी झटका देता है, तो आपको clutch का प्रैक्टिस अच्छे से कर लेना है। clutch को दबाना कोई बड़ी बात नहीं है, प्रेस करना। clutch को जब आप छोड़ते हैं गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए तो उसी समय आपको clutch किस प्रकार से छोड़ना है वो आपको अच्छे से समझ लेना है। दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, clutch आपको एकदम धीरे धीरे छोड़ना है अगर आप एक नए DRIVER हैं। जब आप धीरे धीरे छोड़ते हैं तो बाइटिंग पॉइंट पे आके गाड़ी आगे बढ़ने लगता है। उसके बाद ही आप धीरे धीरे clutch को अच्छे से छोड़ें और हल्का सा रेस दें तो आपका गाड़ी कभी भी बंद नहीं होगा। अगर आप clutch को झटके में छोड़ेंगे तो गाड़ी आपका बंद हो जाएगा, झटका देकर आगे बढ़ेगा। एक बात और है, जब आप गाड़ी का clutch छोड़ते हैं, रिलीज करते हैं, तो जब बाइटिंग पॉइंट पे आ जाए आपके गाड़ी का clutch तो आपको ब्रेक पर से पैर हटा लेना है। उसके बाद आपको ब्रेक पर पैर नहीं रखना है, नहीं तो आपका गाड़ी बंद हो जाएगा। जब आप ब्रेक पर से पैर हटाएंगे उसके बाद clutch को धीरे धीरे छोड़ना है और रेस हल्का सा देना है। दोस्तों जानकारी आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो चलिए मिलते हैं किसी और जानकारी के साथ किसी और वीडियो में। जय हिंद।